Hello students, myself Dr. Ashish Shrivastava and uh, today we will discuss a very important topic क्योंकि लास्ट लेक्चर मैंने आपसे PLATYHELMINTHES PART 1 के बारे में डिस्कस किया, तो आज का जो हमारा लेक्चर होगा वो PLATYHELMINTHES PART TWO पर होगा। अगर आपने अगर आपने PLATYHELMINTHES PART 1 को अभी तक स्टडी नहीं किया है तो सबसे पहले आप PLATYHELMINTHES PART 1 को स्टडी कीजिए, जहां पर मैंने आपको 13 इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो हैं वो इस फाइलम के डिस्क्राइब किए हैं। साथ ही मैंने वहां पर कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल भी डिस्कस किए थे, जैसे कि Taenia जिसको हम tapeworm कहते हैं, Liver fluke जिसको कि Fasciola कहते हैं, और Dugesia जिसको कि Planaria के नाम से भी जाना जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि PLATYHELMINTHES PART 2 में मैं आपको क्या नया बताने वाला हूं। तो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशंस जो हुए हैं, NEET एग्जाम हुए हैं, उसमें मैंने देखा है कि PLATYHELMINTHES phylum से जो एग्जाम्पल होते हैं उन पर भी कुछ highly specific characteristics based questions student से पूछे गए हैं। यानी कि ऐसे कई क्वेश्चंस मैंने देखे हैं जिसमें ये पूछा गया है कि रीजनरेशन की हायर कैपेसिटी इनमें से किस PLATYHELMINTHES phylum में होती है, ये किस PLATYHELMINTHES एनिमल में होती है। इसके अलावा ऐसे क्वेश्चंस भी आए हैं कि इनमें से किस प्लेटीहेलमिंथ एनिमल में Pseudo_segmentation प्रेजेंट होता है, तो ये नाम हमारे लिए एकदम नया है। और अगर मैं बात करूं कि डाइजेस्टिव सिस्टम को लेकर, तो वैसे तो हमने पढ़ा है कि PLATYHELMINTHES में डाइजेस्टिव सिस्टम होता है और वो इनकम्प्लीट टाइप होता है, जिसमें कि digestive system has one opening which act as both mouth and anus. लेकिन अब मैं बात कर रहा हूं कि PLATYHELMINTHES phylum में भी एक ऐसा एग्जाम्पल है आपके पास जिसमें डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीटली एब्सेंट होता है और वो एंडोपैरासाइट भी है। तो ऐसे कंसेप्ट्स को जानने के लिए जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में PLATYHELMINTHES phylum से पूछे गए हैं, ये लेक्चर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपको लगता है कि प्लेटीहेलमिंथ phylum में हमें कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत है, तो मैं आपसे कहूंगा आपको अगर कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत है तो आज का ये लेक्चर जिसमें आपको जो भी बताया जा रहा है PLATYHELMINTHES phylum के बारे में, वो आपको जानना बहुत जरूरी है, जो एनसीईआरटी से थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस हो सकता है, लेकिन वो क्वेश्चंस जो मैं बताने वाला हूं वो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं। तो PLATYHELMINTHES PART 2 में मैं आपसे डिस्कस करूंगा 3 डिफरेंट एग्जाम्पल जो हमने पढ़े हुए हैं, Taenia, Liver fluke and fascia, क्या कहते हैं, Dugesia, जिसको Planaria के नाम से भी जाना जाता है। तो 3 डिफरेंट जो एग्जाम्पल्स हैं, यानी कि नंबर 1 Taenia, नंबर सेकंड हम बात करें Liver fluke और नंबर थर्ड बात करें तो Planaria। इन तीनों एग्जाम्पल्स को एक एक करके हम लेकर इन पर जो हाईली स्पेसिफिक कमेंट्स, कमेंट्स हो सकते हैं जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, वो मैं आपसे इस लेक्चर में डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Taenia के बारे में। PLATYHELMINTHES phylum का एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है Taenia, और लास्ट ईयर एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं तो Taenia या tapeworm पर बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं। आपको सबसे पहले याद रखना है कि ये एक ऐसा मेंबर है PLATYHELMINTHES phylum में जिसमें Pseudo_segmentation प्रेजेंट होता है। यानी कि अगर आपसे पूछा जाता है कि इनमें से किस एनिमल में Pseudo_segmentation पाया जाता है, तो आपको एकदम एग्जैक्ट आंसर याद होना चाहिए, वो है Taenia या tapeworm। तो अब प्रश्न यहां पर ये उठता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि ट्रू सेगमेंटेशन और स्यूडो सेगमेंटेशन में डिफरेंस क्या होता है, यानी कि हमने सेगमेंटेशन को अभी तक क्या माना है कि वो ट्रू सेगमेंटेशन होता है, और मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी इसको कहा जाता है, जो कि हमने पढ़ा हुआ है कि एनिलीड्स में होता है, आर्थ्रोपोड्स में होता है और कॉर्डेट्स में होता है, और क्वेश्चन भी NEET में इस पर से आ चुका है। लेकिन अब जो क्वेश्चन है वो ये है कि स्यूडो सेगमेंटेशन जो है वो tapeworm या Taenia में होता है, ये सेकेंडरी मैटर है, पर होता क्या है ये जानना हमारे लिए सबसे पहले जरूरी है। तो हम बात करते हैं कि स्यूडो सेगमेंटेशन और ट्रू सेगमेंटेशन, जिसको मेटामेरिक सेगमेंटेशन कहते हैं, उनमें क्या डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले आप मेरी बात को बड़े ध्यान से सुनेंगे। स्यूडो सेगमेंटेशन और ट्रू सेगमेंटेशन में कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंस मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहली चीज जो आपको याद रखनी है वो ये है कि मेटामेरिक सेगमेंटेशन को हम इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि एनिमल्स की बॉडी को अगर आप एक्सटर्नली एंड इंटरनली डिवाइड कर सकते हैं इनटू वेरियस सेगमेंट्स, और each and every segment has repetition of at least some organ, तो this type of segmentation is called true segmentation या मेटामेरिक सेगमेंटेशन। मेटामेरिक सेगमेंटेशन में क्या होगा, एनिमल की जो बॉडी है उसको आप एक्सटर्नली और इंटरनली, ध्यान दीजिए एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों तरीके से सेगमेंट्स में डिवाइड करेंगे और हर सेगमेंट के पास कुछ ऑर्गन्स का सीरियल रिपीटिशन भी होगा। लेकिन फॉल्स सेगमेंटेशन जो है, स्यूडो सेगमेंटेशन का मतलब है false, pseudo for false. Pseudo segmentation में खासियत क्या होती है कि एनिमल की बॉडी को आप एक्सटर्नली तो सेगमेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि मैंने यहां पर एक tapeworm ले रखा है, ये आप जो एनिमल देख रहे हैं इस डायग्राम में, ये एक tapeworm है और इसकी बॉडी में आप देख रहे हैं इस तरीके से बॉडी को एक्सटर्नली तो सेगमेंट्स में डिवाइड किया गया है, लेकिन आपको बता दूं कि इंटरनली ये एनिमल की बॉडी सेगमेंट्स में डिवाइड नहीं होगी। तो बॉडी अगर एक्सटर्नली सेगमेंट्स में डिवाइड की जा सकती है, ना कि इंटरनली, और साथ ही जो सेगमेंट्स हैं, जितने भी सेगमेंट्स, उनके पास कोई भी सीरियल रिपीटेशन कुछ ऑर्गन्स का नहीं है, बल्कि जितने भी सेगमेंट्स हैं वो आपस में इंडिपेंडेंटली एक यूनिट की तरह वर्क कर रहे हैं, यानी हर सेगमेंट अपने आप में एक इंडिपेंडेंट यूनिट है और उनके बीच में जीरो कोऑर्डिनेशन है। तो ऐसा सेगमेंटेशन जो है उसको आप कह सकते हैं स्यूडो सेगमेंटेशन। तो फिर से एक बार मैं रिवाइज करता हूं और आपको समझाता हूं कि स्यूडो सेगमेंटेशन में बॉडी जो एनिमल की होगी उसको एक्सटर्नली तो आप सेगमेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं, किसी भी टाइप का सीरियल रिपीटेशन ऑफ ऑर्गन्स हर सेगमेंट्स में नहीं होगा, बल्कि हर सेगमेंट एक इंडिपेंडेंट यूनिट की तरह वर्क करेगा, उनके बीच में आपस में जीरो कोऑर्डिनेशन होगा। तो ऐसा सेगमेंटेशन जो है उसको आप स्यूडो सेगमेंटेशन कहते हैं। ट्रू सेगमेंटेशन में आप एक चीज और देखेंगे जो स्यूडो सेगमेंटेशन से डिफर करती है, वो ये कि ट्रू सेगमेंटेशन आपको जो देखने को मिल रहा है लाइक अर्थवॉर्म जो कि एनिलीड्स का एग्जांपल है, तो उसमें आप देखेंगे कि जो डिफरेंट सेगमेंट्स हैं वो सभी सेगमेंट्स आपस में मिलकर एक यूनिट की तरह काम करते हैं, यानी ईच एंड एवरी सेगमेंट अपने आप में इंडिपेंडेंट यूनिट नहीं है, बल्कि सभी सेगमेंट मिलकर एक यूनिट की तरह काम करते हैं और उनके बीच में उनके बीच में कोऑर्डिनेशन होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्यूडो सेगमेंटेशन में जीरो कोऑर्डिनेशन है सेगमेंट्स के बीच में, जबकि ट्रू सेगमेंटेशन में आप देखेंगे कि सभी सेगमेंट्स एक यूनिट की तरह काम करते हैं और उनके बीच में आपस में कोऑर्डिनेशन होता है। एक और इंपॉर्टेंट डिफरेंस जो मैं आपको बताता हूँ, जो स्यूडो सेगमेंटेशन को ट्रू सेगमेंटेशन से डिफर या डिफरेंट बनाता है, वो ये है कि ट्रू सेगमेंटेशन में हमेशा एक स्पीसीज के जितने भी मेंबर्स होंगे, एक स्पीसीज के जितने भी मेंबर्स होंगे, उनमें नंबर ऑफ सेगमेंट्स हमेशा सर्टेन होंगे। सर्टेन मतलब निश्चित। फॉर एग्जाम्पल अर्थवॉर्म की किसी पर्टिकुलर स्पीसीज को अगर हम ले लें तो उसमें आप देखेंगे जितने भी मेंबर्स होंगे उनमें नंबर ऑफ सेगमेंट क्या होंगे, सर्टेन होंगे, जैसे कि 100 या 110 या 120। तो कॉमनली एनसीईआरटी लिखती है कि अर्थवॉर्म में नंबर ऑफ सेगमेंट्स जो होते हैं वो 100 टू 120 होते हैं, पर किसी भी पर्टिकुलर स्पीसीज ऑफ अर्थवॉर्म की हम बात करें तो उसमें नंबर ऑफ सेगमेंट्स क्या होंगे, सर्टेन होंगे, सभी member number of segments equal रखेंगे। लेकिन स्यूडो सेगमेंटेशन में क्या होगा कि एक ही स्पीसीज के डिफरेंट जो मेंबर्स हैं उनमें नंबर ऑफ सेगमेंट्स जो है वो वेरी करेंगे, उनमें डिफर करेंगे, यानी कि एक ही स्पीसीज के डिफरेंट मेंबर में सेगमेंट्स की नंबर्स जो है, संख्या जो है वो अलग-अलग आपको देखने को मिल सकती है। आपको बताता हूं इसके पीछे का कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट ये है कि जो बॉडी होती है ऐसे एनिमल्स की जिनमें स्यूडो सेगमेंटेशन होता है, जब वो एनिमल्स ग्रो करते हैं तो उनमें नंबर ऑफ सेगमेंट्स जो हैं वो एंटीरियर एंड पर इंक्रीज होते जाते हैं। यानी कि ऐसे एनिमल्स जिनमें स्यूडो सेगमेंटेशन होता है जैसे कि tapeworm, वो जैसे ही ग्रो करेंगे, जैसे उनकी बॉडी में ग्रोथ होगी तो उनमें एंटीरियर एंड पर न्यू सेगमेंट्स जो हैं उनका एडिशन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो that is the reason कि उनमें नंबर ऑफ सेगमेंट्स क्या होते जाएँगे, उनके ग्रो करने के साथ साथ इंक्रीज होते जाएँगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फंडामेंटल डिफरेंसेस हैं जो ट्रू सेगमेंटेशन या मेटामेरिक सेगमेंटेशन को स्यूडो सेगमेंटेशन से अलग बनाने में आपकी हेल्प करते हैं। अब आपसे अगर कभी भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्यूडो सेगमेंटेशन किस में देखने को मिलेगा, तो one and only and best example for NEET examination. वैसे और भी एनिमल्स हैं जिनमें स्यूडो सेगमेंटेशन है, लेकिन NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको हमेशा याद रखना है कि स्यूडो सेगमेंटेशन का बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो है Taenia, जिसको हम tapeworm के नाम से भी जानते हैं। तो एक कंसेप्ट आपने यहाँ पर कंप्लीट किया, तो आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए। कई बार बच्चों को क्वेश्चन पेपर में ये कंफ्यूजन होता है कि स्यूडो सेगमेंटेशन को वो स्यूडोसीलोम मान लेते हैं। तो pseudo segmentation is different thing and pseudocoelomate एक अलग चीज है। देखिए स्यूडो का मतलब यहाँ पर फॉल्स है, गलत, असत्य, और सेगमेंटेशन यहाँ पर सेगमेंटेशन के रिगार्डिंग बात हो रही है, तो pseudo segmentation occur in Taenia and pseudocoelomate animal का एग्जांपल अगर आपसे पूछा जाए तो आप किसी भी एनिमल का एग्जांपल पकड़ लीजिए जो एस्केलमिन्थस phylum को बिलोंग करता है, क्योंकि स्यूडोसीलोमेट एनिमल्स जो हैं वो एस्केलमिन्थस phylum के एनिमल्स हैं और स्यूडो सेगमेंटेशन जो है वो आपको केवल और केवल PLATYHELMINTHES phylum के अंदर tapeworm में देखने को मिलेगा, जिसको आप Taenia कहते हैं। तो that is the highly specific characteristic feature of Taenia और tapeworm, जो उसको बाकी अदर PLATYHELMINTHES phylum में आने वाले एनिमल से डिफरेंट बनाता है, that is the Pseudo_segmentation। एक और आपको चीज बताता हूं जो काफी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जो Taenia या tapeworm है उसका एक और नाम भी है जिसको हम सिस्टोड्स के नाम से जानते हैं। सिस्टोड्स या इसको चेस्टोड्स भी कह सकते हैं। तो सिस्टोड्स क्यों कहा जाता है, Taenia या tapeworm को सिस्टोड्स के नाम से हम क्यों जानते हैं? तो उसका कारण है कि PLATYHELMINTHES phylum के अंदर एक क्लास आती है जिसका नाम है सिस्टोडा, और सिस्टोडा क्लास को बिलोंग करता है Taenia या tapeworm। तो एक बन अनदर क्वेश्चन, आपको पूरी क्लासेस याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप याद रखिए कि Cestoda is the class of PLATYHELMINTHES, जिसके एग्जाम्पल अगर आपको देना हो तो आप Taenia या tapeworm को ले सकते हैं। ये क्वेश्चन भी NEET एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। तो आपको याद रखना है कि Taenia को tapeworm भी कहा जाता है, Taenia को सिस्टोड भी कहा जाता है। सिस्टोड कहने के पीछे रीजन क्या है? तो कारण है कि जो PLATYHELMINTHES phylum में एक क्लास है सिस्टोडा, उसमें ये मेंबर जो है उसको प्लेस किया गया है। आपको बता दूं कि जो Taenia tapeworm या सिस्टोड्स है वो अदर flatworm से, अदर PLATYHELMINTHES एनिमल से बिल्कुल डिफरेंट है। उसका रीजन है the absence of digestive system. तो ये हमें ऐसा एक पॉइंट है जो बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है जब भी हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं। तो ये एक ऐसा पॉइंट है जो आपको हमेशा कंफ्यूज करता है, क्योंकि यहां पर लिखा गया है एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम। अब आपके दिमाग में ये चल रहा है कि PLATYHELMINTHES phylum में जितने भी एनिमल्स हैं, हमने तो यही पढ़ा है कि उनमें डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट होता है और उनमें जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है। फिर ये कैसे हो सकता है कि Taenia में या tapeworm में या जिसको हम सिस्टोड्स कह रहे हैं उसमें डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट हो? तो आपको बता देता हूं कि one and only example of PLATYHELMINTHES phylum, क्योंकि मैं यहां पर आपसे बात ही उन कैरेक्टरिस्टिक फीचर पर कर रहा हूं जो किसी पर्टिकुलर एनिमल के ऐसे कैरेक्टरिस्टिक फीचर हैं जो उसी सेम phylum के अदर जो एनिमल्स हैं उससे उनको डिफरेंट बनाते हैं। तो Taenia में Pseudo_segmentation के साथ एक और इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, that is the absence of digestive system. आपको बता दूं Taenia या tapeworm एक एंडोपैरासाइट है जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के इलियम पार्ट में फेवरेबल अपनी ग्रोथ कर सकता, ऑप्टिमम ग्रोथ कर सकता है और इससे हमें डिसीज भी कॉज होती है, जिस पर मैं आगे डिस्कस करूंगा। तो इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है, जबकि जितने भी PLATYHELMINTHES phylum है उनमें डाइजेस्टिव सिस्टम इनकम्प्लीट टाइप होता है, लेकिन इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है। तो फिर ये किस तरीके से अपने न्यूट्रिशन को अपटेक करता होगा, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम की एब्सेंस अगर किसी phylum में है तो वो पोरीफेरा है, और पोरीफेरा में डाइजेस्टिव सिस्टम पूरी तरह से एब्सेंट होता है, that's why कि वो इंट्रासेलुलर डाइजेशन कर सकते हैं। पर अगर पोरीफेरन्स के अलावा आपको किसी एनिमल्स का नाम बताना हो जो प्लेटीहेलमिंथ phylum को बिलोंग करता हो स्पेशली, जिसमें डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट है, तो आपका आंसर होगा Taenia या tapeworm। ये किस तरीके से रहता है? तो क्योंकि ये एंडोपैरासाइट है और इसके पास डाइजेस्टिव सिस्टम ना होने के बाद भी ये अपना न्यूट्रिशन कैसे ऑब्टेन कर सकता है, तो मैं आपको आंसर बताता हूं कि ये प्री डाइजेस्टिव फूड को होस्ट की small intestine specially ileum region से चीफ सोर्स के फॉर्म में न्यूट्रिशन को ऑब्टेन कर सकते हैं। The chief source of nourishment of Taenia और tapeworm वो ये है कि ये प्री डाइजेस्टिव फूड को होस्ट की स्मॉल इंटेस्टाइन या इलियम से, जो कि part of the small intestine है, वहाँ से ये क्या कर सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है। That is the reason कि अगर पोरीफेरन्स एनिमल के अलावा किसी अनदर एनिमल में इंट्रासेलुलर डाइजेशन ओनली प्रेजेंट होता है, ओनली इंट्रासेलुलर डाइजेशन प्रेजेंट होता है, तो वो एग्जांपल भी कौन बन जाता है, Taenia. तो आपसे अगर कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि intracellular digestion occur only in which of the following animal, तो वहाँ पर आप Taenia को भी चूज कर सकते हैं, वहाँ पर आप साइकॉन को भी पकड़ सकते हैं, वहाँ पर आप स्पॉन्जिला को भी पकड़ सकते हैं, वहाँ पर आप यूस्पॉन्जिया को भी पकड़ सकते हैं, वहाँ पर आप ल्यूकोसोलेनिया को भी पकड़ सकते हैं। यानी कि ये सब एग्जाम्पल जो कि मैंने दिए हैं उसमें केवल Taenia या tapeworm को छोड़कर बाकी सब पोरीफेरन्स को बिलोंग करते हैं। पोरीफेरा के पास डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है, लेकिन PLATYHELMINTHES phylum में भी एक ऐसा मेंबर है जिसके पास डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है और उसका नाम है Taenia. लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि इनमें से किस एनिमल में डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है और वो एंडोपैरासाइट है, तो वहाँ पर आप साइकॉन को, यूस्पॉन्जिया को या ल्यूकोसोलेनिया को चूज नहीं कर सकते क्योंकि वो एंडोपैरासाइट नहीं है। आप वहाँ पर केवल और केवल सिलेक्ट किसको करते हैं, Taenia को या tapeworm को। तो ये कुछ मुझे लगते हैं ऐसे क्वेश्चंस हैं जो NEET एग्जामिनेशन में टफ क्वेश्चंस की कैटेगरीज में डाल दिए जाते हैं। आगे हम डिस्कस करते हैं। आपको बता दूँ कि कई बार ऐसा पूछा जाता है कि Taeniasis क्या है। Taeniasis में हमें यह तो सस्पेक्टेड हो जाता है कि it is related to Taenia यानी tapeworm, ये tapeworm से रिलेटेड है, लेकिन Taeniasis क्या है ये हमें कई बार मालूम नहीं होता। तो मैं आपको बता देता हूँ कि Taeniasis एक ऐसा इन्फेक्शन है, एक ऐसी डिसीज है जो कि एडल्ट tapeworm कॉज कर सकते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में अपने इन्फेक्शन की वजह से। तो ह्यूमंस में बहुत सारी ऐसी डिसीज होती हैं जो स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन में या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक इन्फेक्शन के फॉर्म में रिकॉग्नाइज की जाती हैं। आपसे कई बार एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएँगे कि इनमें से कौन सी ऐसी डिसीज हैं, इनमें से कौन सी ऐसी डिसीज हैं जो बेसिकली स्मॉल इंटेस्टाइन या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन के फॉर्म में रिकॉग्नाइज की जाएँगी। यानी कि आपको ये पता होना चाहिए NEET एग्जाम के लिए कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में या स्मॉल इंटेस्टाइन में पर्टिकुलरली या लार्ज इंटेस्टाइन में इनमें से कौन से इन्फेक्शंस हैं जो ह्यूमन में कॉज होते हैं। तो एक ऐसा नाम मैंने आपको बता दिया Taeniasis, जो आपको अभी तक आपके सिलेबस में पता नहीं था। तो Taeniasis एक ऐसी डिसीज है जिसमें एडल्ट tapeworm अपना इन्फेक्शन कॉज करता है ileum part of the small intestine में। बट मैं ऐसी लिस्ट आपको एडिशनल इंफॉर्मेशंस के थ्रू बता रहा हूँ जिससे आपको पता चल सके कि हमारे पूरे सिलेबस में हमें एटलीस्ट कितनी ऐसी डिसीज और उनके कॉजेटिव एजेंट्स के नाम याद रखने होंगे जो कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन कॉज कर सकते हैं, जो स्मॉल या लार्ज इंटेस्टाइन को अफेक्टेड कर सकते हैं, या उनकी फेवरेबल साइट जहाँ पर वो ग्रो करते हैं वो या तो स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ ह्यूमन है या वो लार्ज इंटेस्टाइन ऑफ ह्यूमन है। तो आप एक लिस्ट प्रिपेयर कर लीजिए, आप इस लेक्चर को देखते देखते एक लिस्ट तैयार कीजिए जिसमें मैं आपको नाम बताता हूँ।
Taeniasis एक ऐसा इन्फेक्शन है जो ह्यूमन की स्पेशली स्मॉल इंटेस्टाइन को अफेक्टेड करता है और ये इन्फेक्शन कॉज होता है एडल्ट tapeworm के थ्रू, यानी कि ये PLATYHELMINTHES डिसीज के फॉर्म में भी जानी जा सकती है। आपको बता दूं अमीबियासिस, अमीबियासिस एक ऐसा इन्फेक्शन है जो कि प्रोटोजोअन डिसीज की कैटेगरीज में आता है। जब हम ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज पढ़ते हैं तो आप देखेंगे अमीबियासिस को कॉज करने वाला जो कॉजेटिव एजेंट है दैट इज द प्रोटोजोआ, वो एक यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, प्रोटोजोआ है। और पर्टिकुलर उसका नाम जो कि अमीबियासिस कॉज करता है उस प्रोटोजोआ का नाम है एंट अमीबा हिस्टोलाइटिका, और ये ह्यूमन की लार्ज इंटेस्टाइन को स्पेशली कोलोन रीजन को अफेक्टेड करने वाला एक इंपॉर्टेंट पैरासाइट है। तो प्रोटोजोआ पैरासाइट जो कि ह्यूमन में इंटेस्टाइनल डिसीज कॉज करता है, तो अमीबियासिस आप नाम ले सकते हैं। उसके बाद एक और एग्जाम्पल मैंने यहां पर कोऑर्डिनेट कर रखा है ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज से, जो आपको यहीं पर सीखना है, एस्कैरियासिस। आपको बता देता हूं एस्कैरियासिस भी एक डिसीज है, लाइक जैसे कि टीनियासिस डिसीज Taenia कॉज कर रहा है, tapeworm कॉज कर रहा है, ये भी इंटेस्टाइन को अफेक्ट कर रही है। अमीबियासिस डिसीज प्रोटोजोआ कॉज कर रहा है जो लार्ज इंटेस्टाइन को अफेक्ट कर रही है। सिमिलरली एस्कैरियासिस डिसीज जो है वो कॉज होती है एक ऐसे पैरासिटिक राउंड वॉर्म से। पैरासिटिक राउंड वॉर्म का मतलब एस्केलमिन्थस एनिमल। PLATYHELMINTHES एनिमल जो आपकी इंटेस्टाइनल डिसीज कॉज करता है, तो आपने एग्जाम्पल याद रखा टीनियासिस। आपसे पूछा गया प्रोटोजोअन पैरासाइट जो हमारी इंटेस्टाइनल डिसीज कॉज कर सकता है, तो आपने नाम याद रखा अमीबियासिस। अब आपसे पूछा जाएगा एस्केलमिन्थस या हेलमिंथ डिसीज बताइए जिसमें कि जो पर्टिकुलर पैरासिटिक राउंड वॉर्म या एनिमल होगा वो हमारी इंटेस्टाइन को अफेक्ट करेगा, तो आपका एग्जाम्पल होगा एस्कैरियासिस। और Ascaris lumbricoides, Ascaris lumbricoides is the causative agent of ascariasis जो मेनली हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन को अफेक्टेड करती है। That is another important point. उसके बाद हमारी बॉडी में गैस्ट्रिक इन्फेक्शन या इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन में एक और बीमारी का नाम ऐड होता है जो सिलेबस में है, that is the typhoid. A typhoid fever हम सभी ने पढ़ा है, that is the bacterial disease. Typhoid fever को आप क्या कंसीडर करेंगे, ये बैक्टीरियल डिसीज है। एस्कैरियासिस को क्या कॉज करेंगे, ये हेलमिंथ डिसीज है। हेलमिंथ का मतलब राउंड वॉर्म, राउंड वॉर्म का मतलब एस्केलमिन्थस। तो एस्केलमिन्थस phylum जो हमारा नेक्स्ट phylum हम स्टडी करेंगे उसमें एक एनिमल आता है जिसको एस्कैरिस बोलते हैं, और एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड पर्टिकुलर स्पीसीज है जो कि एस्कैरियासिस डिसीज कॉज करती है। बैक्टीरिया जिसका नाम है साल्मोनेला टाइफी जो कि टाइफॉइड डिसीज कॉज करता है, और ये भी इंटेस्टाइनल परफोरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मेनली अफेक्टेड ऑर्गन इसमें भी क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन होता है। वन अनदर डिसीज जो कि गैस्ट्रिक इन्फेक्शन के फॉर्म में या इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन के फॉर्म में रिकॉग्नाइज की जा सकती है, that is the cholera. And Vibrio cholerae इसको कॉज करता है, यानी कि ये भी एक बैक्टीरियल डिसीज है जिसका कॉजेटिव एजेंट जो बैक्टीरिया है उसका नाम है विब्रियो कोलेराई।
तो इसको भी मैं क्या बोलूँगा, बैक्टीरियल डिसीज। तो देखिए मैं आपके यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चंस को आखिरी में कोरिलेट करूँगा। तो आपसे अगर कभी क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि इनमें से वो कौन सी डिसीज हैं जो ह्यूमन में इंटेस्टाइनल डिसीज हैं या गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिसीज हैं, तो आपके पास एक लिस्ट आ चुकी है, उसमें आपने हमारे PLATYHELMINTHES phylum में एक tapeworm से कॉज होने वाली डिसीज को काउंट किया, that is the Taeniasis. दूसरी ह्यूमन में इंटेस्टाइनल डिसीज इज अमीबियासिस, जो कि अमीबा यानी कि प्रोटोजोआ से कॉज होती है और उसका नाम है एंटअमीबा हिस्टोलाइटिका, जो हम ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज में प्रोटोजोअन डिसीज में पढ़ेंगे, तब जब हम अनदर प्रोटोजोअन डिसीज को भी स्टडी करेंगे लाइक मलेरिया, है ना, अमीबियासिस भी होगी वहां पर, काला आजार भी होता है, स्लीपिंग सिकनेस भी होती है। थर्ड नंबर पर एस्कैरियासिस, जो कि हेलमिंथ डिसीज है और ये एस्केलमिंथस phylum में आने वाले एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड से कॉज होती है, that is also gastrointestinal disease क्योंकि ये स्मॉल इंटेस्टाइन को अफेक्ट करता है। फोर्थ is bacterial disease, जिसको हम टाइफाइड फीवर कहते हैं और ये साल्मोनेला टाइफी से कॉज होती है। And fifth is the cholera, जो कि विब्रियो कोलेराई से कॉज होती है। तो आज मैंने आपको पांच ऐसे नाम बता दिए जो ह्यूमन में इंटेस्टाइनल डिसीज कॉजिंग पैरासाइट्स हैं, जिसमें से कुछ बैक्टीरिया हैं, जिसमें से कुछ एस्केलमिंथस phylum को बिलोंग करने वाले एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स जैसे एनिमल्स हैं, जबकि कुछ प्रोटोजोअन डिसीज में एग्जांपल आते हैं अमीबियासिस, और कुछ tapeworm यानी कि PLATYHELMINTHES एनिमल से कॉज होने वाली डिसीज हो सकती है जैसे कि Taeniasis. तो अगर आपसे कभी भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिसमें ह्यूमन में गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, इंटेस्टाइनल डिसीज ऐसे टर्म्स यूज होते हैं, तो वहां पर आप याद रखिए सभी डिसीज गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसीज हैं। इन सभी डिसीज में जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन होता है आप देखेंगे मोस्टली वो faeco oral mode of transmission होता है, यानी कि कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर से ये डिसीज जो है वो एक हेल्दी इंडिविजुअल में पहुंच सकती हैं फ्रॉम द इन्फेक्टेड इंडिविजुअल। लेकिन इन सभी डिसीज के बीच में जो डिफरेंस आपको याद रखना है कि इनमें से कुछ डिसीज ऐसी हैं जो PLATYHELMINTHES एनिमल से कॉज होती है, जैसे Taeniasis, tapeworm कॉज करता है। कुछ प्रोटोजोअन एनिमल से कॉज होती हैं जैसे अमीबियासिस, जो एंटअमीबा हिस्टोलाइटिका कॉज करता है। कुछ डिसीज एस्केलमिंथस एनिमल से कॉज होती हैं जैसे कि एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड से कॉज होने वाली एस्कैरियासिस। कुछ डिसीज बैक्टीरियल है जैसे कि टाइफॉइड एंड कोलेरा। तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगी। आपको यहां पर एक व्यू दिखाया जा रहा है, आप देख सकते हैं ये एक एंडोस्कोपी व्यू है जिसमें आप देख सकते हैं किस तरीके से जो tapeworm होता है वो ह्यूमन की स्मॉल इंटेस्टाइन में, specially ileum region of the small intestine में अपने आप को अटैच करके, यानी सरफेस से टिश्यूज से अपने आप को अटैच करके नरिशमेंट या न्यूट्रिशन ऑब्टेन करता है डायरेक्टली प्री डाइजेस्टेड फूड को लेकर। यानी कि ये एंडोस्कोपी इमेज में आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा सीवियर इन्फेक्शन होता है जब किसी को Taeniasis होता है, क्योंकि आप इसमें देख रहे हैं कि एक Taenia यानी tapeworm स्मॉल इंटेस्टाइन की ल्यूमेन की लाइनिंग पर किस तरीके से अपने आप को अटैच किए हुए है और ह्यूमन के प्री डाइजेस्टेड फूड को एब्जॉर्ब कर रहा है अपने नरिशमेंट के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट इमेज है।
अब हम सेकंड एग्जाम्पल पर आपसे डिस्कशन करते हैं, Fasciola या Liver fluke. देखिए, Fasciola या Liver fluke पर जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं वो उसके मॉर्फोलॉजी को लेकर आते हैं, उसके स्ट्रक्चर को लेकर आते हैं। थोड़े से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो लाइफ साइकिल पर बेस्ड होते हैं, लार्वल स्टेजेस पर बेस्ड होते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी ने tapeworm के स्ट्रक्चर को बुक में दिया है। आप देखेंगे एनसीईआरटी में ऐसा डायग्राम आपको बना हुआ दिखाई देगा, इस तरीके का डायग्राम आपको एनसीईआरटी में दिखाई देगा। और आप देखेंगे मैंने उसी डायग्राम को दो डिफरेंट व्यू में यहां पर ले रखा है, यानी कि मैंने यहां पर देखा जाए तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली देखें तो मैंने इसको दो डिफरेंट व्यू में ले रखा है, ठीक है ना। इसमें से आप सबसे पहले बात करें कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली अगर मैं बात करूं तो ये Liver fluke का वेंट्रल व्यू है और ये मैंने उसको डोर्सल व्यू में ले रखा है। अब हमें समझना क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि Liver fluke या Fasciola जो होता है उसमें मस्कुलर सकर्स कितने होते हैं, उसमें परमानेंट अपर्चर्स कितने होते हैं, उसमें टेम्पररली अपर्चर कौन सा है और उसका नाम क्या है। तो मैं स्टार्ट करता हूं यहां पर आपको बताना कि सबसे पहले आप याद रखें कि Liver fluke के पास दो मस्कुलर सकर्स होते हैं। मस्कुलर सकर्स मतलब सकर पैरासिटिक ऑर्गन्स हैं, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं अपने प्रीवियस लेक्चर में। तो Fasciola के पास दो मस्कुलर सकर्स हैं। आप देखेंगे एक ये, आप जब एनसीईआरटी में Liver fluke का स्ट्रक्चर देखेंगे तो आप देखेंगे यहां पर एक आपको इस तरीके से कुछ हाईली स्पेसिफिक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, that is the oral sucker. और आपको बता दूं ओरल सकर्स जो हैं वो ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो माउथ को एनक्लोज किए होते हैं, यानी Liver fluke के पास एक सिंगल ओपनिंग होती है जो माउथ भी है और एनस भी है। तो उसका जो एनस या माउथ वाली सिंगल ओपनिंग है उसके अराउंड उसको एनक्लोज किए हुए एक अपर्चर प्रेजेंट होता है, सॉरी एक सकर प्रेजेंट होता है जिसको हम ओरल सकर कहते हैं। That is an example of muscular sucker. और आपको बता दूं क्योंकि ये माउथ को एनक्लोज किए हुए है इसलिए सकर में एक अपर्चर भी है जो कि एक्चुअली में उसका माउथ है। तो मैं कह सकता हूं कि ओरल सकर एक ऐसा मस्कुलर सकर है जो विद अपर्चर होता है, यानी कि जिसमें अपर्चर यानी छिद्र प्रेजेंट होता है, और वो अपर्चर क्या है, उसका ओपनिंग, जो कि उसकी सिंगल ओपनिंग है, that is the mouth और एनस। उसके बाद आप देखेंगे यहां पर वेंट्रल व्यू में आप देखेंगे इस पर्टिकुलर लोकेशन पर आपको एक अनदर सकर देखने को मिलेगा जिसको हम वेंट्रल सकर कहते हैं, और ये विदाउट अपर्चर होता है, यानी इसमें किसी टाइप का कोई छिद्र नहीं होता है, कोई अपर्चर नहीं होता है। इस मस्कुलर सकर को वेंट्रल सकर कहा जाता है जो विदाउट अपर्चर है, और उसको हम एक और नाम से भी जानते हैं एसिटाब्यूलम। तो कभी आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि Liver fluke में एसिटाब्यूलम क्या है, तो आपका आंसर होगा कि ये उसका एक वेंट्रल सकर का दूसरा नाम है, यानी कि एसिटाब्यूलम उसका वेंट्रल सकर है जो हमेशा विदाउट अपर्चर होता है।
तो Liver Fluke के पास जो भी मस्क्यूलर सकर्स हैं उनका बेसिक कंसेप्ट क्या है कि वो वहाँ से न्यूट्रिशन को सक करते हैं, यानी कि वो सकर्स बेसिकली क्या करना है, सकिंग का पर्पस परफॉर्म करते हैं। और दो मस्कुलर सकर्स जो हैं उसमें से एक का नाम है ओरल और एक का नाम है वेंट्रल। ये आपको यहाँ पर याद रखना है। आपको बता दूँ Liver Fluke के पास तीन परमानेंट अपर्चर्स होते हैं। अपर्चर मतलब बार-बार मैं आपको बता रहा हूँ, that is the छिद्र। तो Liver Fluke या Fasciola के पास थ्री परमानेंट अपर्चर होते हैं। उस थ्री परमानेंट अपर्चर में से एक तो आप मस्कुलर ओरल सकर को काउंट कर सकते हैं, यानी कि जो एक मस्कुलर ओरल सकर है that is an also example of permanent aperture. क्योंकि मैंने आपसे क्या बोला कि ओरल सकर जो है उसमें एक सिंगल अपर्चर प्रेजेंट होता है, या ओरल सकर को विद अपर्चर हम लोग डिफाइन करते हैं। तो एक जो परमानेंट अपर्चर है वो ओरल सकर है, क्योंकि ओरल सकर के पास अपर्चर है और वो एक परमानेंट अपर्चर है जो कि उसकी सिंगल ओपनिंग है एनिमल की। Second is common genital pore. तो आप देखेंगे कि जहाँ पर वेंट्रल सकर प्रेजेंट होता है, आप देखिए ये लोकेशन में दिखा रहा हूँ, ये वाली, जहाँ पर वेंट्रल सकर प्रेजेंट होता है उसके जस्ट अबव, उसके जस्ट ऊपर एक कॉमन जेनाइटल पोर होता है। कॉमन जेनाइटल पोर इसलिए कहा गया है क्योंकि इससे मेल गैमीट यानी कि स्पर्म रिलीज भी होते हैं और यहाँ पर स्पर्म जो है वो पेनिट्रेट भी होते हैं, यानी that is the common genital pore. ये मेल और फीमेल कॉमन जेनाइटल पोर के फॉर्म में रिकॉग्नाइज किया जाता है, डिफाइन किया जाता है। आपको बता दूँ कि PLATYHELMINTHES phylum में आने वाले सभी एनिमल्स मोनोसियस एनिमल्स हैं, उनको हम मेल और फीमेल में डिवाइड नहीं कर सकते, इसलिए एक एनिमल मेल गैमीट भी प्रोड्यूस कर सकता है और वो सेम एनिमल्स फीमेल गैमीट भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो जब इनमें सेक्सुअल फर्टिलाइजेशन होता है, क्योंकि process of fertilization Liver Fluke में क्या है, सेक्सुअल, PLATYHELMINTHES में एसेक्सुअल सेक्सुअल दोनों मोड होते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली Liver Fluke की मैं बात करूँ तो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन इसमें क्या है आपका, सेक्सुअल। तो हम देखेंगे कि कॉमन जेनाइटल पोर को कॉमन जेनाइटल पोर क्यों कहा गया, क्योंकि इसमें आप देखेंगे कि स्पर्म यहाँ से रिलीज भी हो सकते हैं, यानी मेल गैमीट को सेम एनिमल रिलीज भी कर सकता है और वो किसी अनदर एनिमल्स के मेल गैमीट या स्पर्म यहाँ से पेनेट्रेट भी करवा सकता है। यानी कि that means कि कॉमन जेनाइटल पोर का कंसेप्ट यह है कि यहाँ से स्पर्म रिलीज भी होंगे और यहाँ से स्पर्म एंटर भी होंगे या पेनेट्रेट भी होंगे। थर्ड आपको बता देता हूँ एक्सक्रीटरी पोर्स। तो हर एक PLATYHELMINTHES phylum के एनिमल्स के पास आपको सबसे नीचे उसके एंटीरियर एंड पर, यहाँ दोनों साइड आप देख सकते हैं, आपको एक्सक्रीटरी पोर्स देखने को मिलेंगे। एक्सक्रीटरी पोर्स का कंसेप्ट क्या है, तो याद रखिए यहाँ से अनडाइजेस्टेड फूड कभी भी इमिट नहीं होता है, बल्कि आपने पढ़ा हुआ है कि PLATYHELMINTHES phylum की बॉडी में फ्लेम सेल्स डिस्ट्रीब्यूटेड होती हैं और फ्लेम सेल्स क्या करती हैं, स्यूडोपोडियल प्रोसेस के थ्रू अपने, अ, कह सकते हैं स्यूडोपोडिया को सेंड आउट करती हैं टिश्यूज के अंदर, और वो टिश्यूज से मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल को कलेक्ट करती हैं। तो जो भी फ्लेम सेल्स कलेक्ट करती हैं मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल या एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर, उसको वो कहाँ से रिलीज कर देती हैं? एक्सक्रीटरी पोर्स के थ्रू। तो this is the excretory pores. इसको आप एनस मत मानिए, ये केवल और केवल ऐसा एक पोर है जिससे कि मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल या एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो यहाँ से इमिट होता है, ना कि अनडाइजेस्टेड फूड। तो यहाँ पर आपने क्या देखा, दो मस्कुलर सकर हैं, एक का नाम है ओरल सकर विद अपर्चर, एक का नाम है वेंट्रल सकर विदाउट अपर्चर। तीन इनके पास पर, तीन इनके पास क्या है, परमानेंट अपर्चर्स हैं, दो मस्कुलर सकर हैं, एक का नाम है ओरल सकर, एक का वेंट्रल सकर। तीन इनके पास परमानेंट अपर्चर हैं, एक का नाम है ओरल सकर जो कि विद अपर्चर, इसलिए इसको परमानेंट अपर्चर में काउंट कर लिया गया। Second is the common genital pore, और कॉपुलेशन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पर्म यहाँ पर पेनिट्रेट भी कर सकते हैं, यहाँ से रिलीज भी हो सकते हैं। हालांकि PLATYHELMINTHES phylum में आने वाले एनिमल्स क्या हैं, मोनोसियस एनिमल्स हैं। और तीसरा जो परमानेंट अपर्चर है वो है एक्सक्रीटरी पोर। अब मैं बात करता हूं तीसरी इंपॉर्टेंट चीज के बारे में। तो आप याद रखिए कि PLATYHELMINTHES phylum के एनिमल Liver fluke या Fasciola को जब आप डॉर्सल साइड से देखेंगे, डॉर्सल साइड से देखने पर आपको पता चलेगा यहां पर एक ऐसा अपर्चर प्रेजेंट हो सकता है जिसको हम टेम्पोररली अपर्चर कहते हैं। ये परमानेंट अपर्चर नहीं है, ये टेम्पोररली अपर्चर है। लाइफ साइकिल की स्पेसिफिक स्टेजेस में आपको ये अपर्चर देखने को मिल सकता है और इसका नाम है लॉरियर कैनाल्स। तो ये कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि लॉरियर कैनाल्स जो है वो इसमें से किससे रिलेटेड है। तो लॉरियर कैनाल जो है वो PLATYHELMINTHES phylum में आने वाले Liver fluke को जब हम डॉर्सल एंड से देखते हैं, जब डॉर्सल साइड से देखते हैं तो आपको एक टेम्पररली अपर्चर दिखाई देता है जिसको हम लॉरियर कैनाल कहते हैं। इसको एनालॉगस ऑफ वेजाइना माना गया है। ये कॉमन जेनाइटल पोर नहीं है, आपको याद रखना है, ये एनालॉगस ऑफ वेजाइना है, यानी कि ये ओपन होता है डॉर्सल सरफेस पर और समटाइम आपको कुछ समय ऐसा देखने को मिल सकता है कि स्पर्म का एंटर होने की जो प्रोसेस है वो लॉरियर कैनाल से भी हो सकती है, यानी कि ड्यूरिंग द कॉप्यूलेशन या ड्यूरिंग द कह सकते हैं फर्टिलाइज ड्यूरिंग द, uh, मैटिंग या कॉप्यूलेशन आप देखेंगे कि जो स्पर्म्स हैं वो जीनोफोर यानी जेनाइटल पोर से तो जा ही सकते हैं, पर एज वेल एज अगर किसी Liver fluke के पास टेम्पररली अपर्चर है, लॉरियर कैनाल है, तो स्पर्म की जो एंट्री है वो लॉरियर कैनाल या उसके टेम्पररली अपर्चर से भी हो सकती है। तो मैं कह सकता हूं sperm can enter in female system via Laurier canal and common genital pore. तो दो जगह से स्पर्म की एंट्री हो सकती है, जेनाइटल पोर से भी हो सकती है और लॉरियर कैनाल से भी हो सकती है। पर जेनाइटल पोर परमानेंट अपर्चर है, पर लॉरियर कैनाल जो है वो एक टेम्पररली अपर्चर है। तो यहां पर आपको क्या-क्या याद रखना है, मैं इसको पूरी समरी जो है वो आप उसको एक्यूमुलेट कर देता हूं, इकट्ठा कर देता हूं और आपको सिंप्लीफाइड कर देता हूं कि आपको Liver fluke के बारे में क्या-क्या याद रखना है, स्पेशली उसके स्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो आप सबसे पहली चीज याद रखिए कि Liver fluke के पास दो मस्क्यूलर सकर होते हैं, number one oral sucker, number second ventral sucker. Oral sucker विद अपर्चर होता है और वेंट्रल सकर विदाउट अपर्चर होता है। सेकंड चीज आपको याद रखना है कि Liver Fluke की बॉडी में थ्री परमानेंट अपर्चर्स होते हैं, जिसमें से एक परमानेंट अपर्चर वो है जो मस्कुलर सकर भी है, यानी कि ओरल सकर, क्योंकि उसको आपने पहले ही डिफाइन कर रखा है, ये विद अपर्चर होता है। सेकंड जो परमानेंट अपर्चर है that is the जीनोफोर, जिसको कॉमन जेनाइटल पोर भी कहा जाता है। Common genital pore male and female common genital pore के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इससे स्पर्म एंटर भी होते हैं और इससे स्पर्म रिलीज भी होते हैं। हालांकि PLATYHELMINTHES phylum में कोई भी ऐसा एनिमल नहीं है जिसको आप मेल और फीमेल कह सकें, लेकिन जेनाइटल पोर जो है वो स्पर्म रिलीज भी कर सकता है, स्पर्म वहां से एंटर भी हो सकते हैं, क्योंकि आगे मैं आपको बताऊंगा कि Liver Fluke में सेल्फ और क्रॉस दोनों फर्टिलाइजेशन हो सकते हैं। तीसरा जो परमानेंट अपर्चर है that is the excretory pore. और एक्सक्रीटरी पोर का कंसेप्ट क्या है कि ये एनस नहीं है, बल्कि एंटीरियर एंड पर ये एक ऐसा परमानेंट अपर्चर है, एक ऐसा परमानेंट पोर है जिससे एक्सेस अमाउंट ऑफ वाटर या मेटाबॉलिक वेस्ट मटेरियल जो है वो इमिट होता है, रिलीज होता है, वो जो स्पेशली फ्लेम सेल्स कलेक्ट करती हैं from the different tissues of the body. अब आपको याद रखना है कि एक टेम्पररली अपर्चर भी होता है जो कि आपको वेंट्रल साइड से देखने को नहीं मिलेगा। जब आप एनिमल को डॉर्सल साइड पर लेंगे तब आपको देखने को मिलेगा, और वो टेम्पररली अपर्चर जो है वो लॉरियर कैनाल है। इसको एनालोगस ऑफ वेजाइना माना जाता है क्योंकि इससे स्पर्म केवल एंटर हो सकते हैं, स्पर्म यहां से रिलीज नहीं हो सकते, स्पर्म केवल यहां से एंटर हो सकते हैं। और sometime sperm enters the female system via Laurier canal, that is the very important point. अब मैं आगे बात करता हूं Liver Fluke के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें। आपके सामने दो एनिमल्स मैंने ले रखे हैं, दोनों ही Liver Fluke या Fasciola हैं। एक को मैं वेंट्रल साइड से दिखा रहा हूं और एक को मैं डॉर्सल साइड से दिखा रहा हूं। इसको मैं कट कर देता हूं, यहां पर मैं डॉर्सल लिख देता हूं। या दोनों को वेंट्रल साइड से देख के भी इस कंसेप्ट को हम समझ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप देख लीजिए दो आपके पास एनिमल है, दोनों को मैं वेंट्रल साइड से ही दिखा रहा हूं। अब आप देखेंगे कि दोनों एनिमल्स में वेंट्रल साइड पर क्या दिख रहा है आपको, कॉमन जेनाइटल पोर, जहां से स्पर्म रिलीज भी हो सकते हैं और जहां से स्पर्म पेनिट्रेट भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी मुझे जो कंसेप्ट आपको समझाना है वो ये समझाना है कि Liver Fluke में क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, Liver Fluke में सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, प्लांट्स की तरह। जैसे प्लांट बाइसेक्सुअल फ्लावरिंग प्लांट होते हैं जिनमें सेल्फ और क्रॉस, क्रॉस पॉलिनेशन हो सकता है, तो जैसे सेल्फ और क्रॉस पॉलिनेशन प्लांट्स में होता है, वैसे ही Liver Fluke एनिमल्स में एक ऐसा प्लेटीहेलमिंथ phylum का एग्जांपल है जिसमें क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है। इस कंसेप्ट को हम समझते हैं। पहले आप ये मान लीजिए कि जो PLATYHELMINTH एनिमल Liver Fluke मैंने आपके सामने ले रखा है, ये मेल भी है, ये फीमेल भी है, ये एनिमल भी मेल है और ये फीमेल भी है, यानी दोनों एनिमल्स जो हैं वो अपने अंदर दोनों प्रकार के गैमीट प्रोड्यूस करने में कैपेबल हैं। ये दोनों मेल गैमीट और फीमेल गैमीट दोनों बना सकते हैं, ठीक है।
जब भी कोई सेल्फ फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है तो उसको हम ऐसे डिफाइन करते हैं कि वो एनिमल के ही मेल गैमीट उसी सेम एनिमल्स के फीमेल गैमीट को फर्टिलाइज करें तो वो सेल्फ फर्टिलाइजेशन है। और जब हम क्रॉस फर्टिलाइजेशन को डिफाइन करते हैं तो हम क्या बोलते हैं कि एक पर्टिकुलर एनिमल के मेल गैमीट किसी अनदर एनिमल के फीमेल गैमीट को फर्टिलाइज करें तो हम उसको क्रॉस फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो हम समझते हैं कि Liver Fluke में सेल्फ और क्रॉस फर्टिलाइजेशन जब होता है तो कैसे होता है। तो आप कंसीडर करिए कि Liver Fluke जो ए है, इसको मैंने नाम दे दिया ए, तो ये ए Liver Fluke है और इसको मैंने नाम दे दिया बी। ये दो डिफरेंट एनिमल्स हैं, ठीक है ना, हालाँकि दोनों एनिमल्स क्या हैं, Liver Fluke हैं। अब आप समझिए कि Liver Fluke ए जो है ये उसके स्पर्म्स हैं। Liver Fluke ए ने अपने ये स्पर्म क्या किए, प्रोड्यूस किए, और यहाँ पर Liver Fluke बी जो एनिमल है उसने अपने ये मेल गैमीट या स्पर्म को यहाँ पर क्या किया, प्रोड्यूस किया। अब कंसेप्ट ये है कि अगर ए Liver Fluke के स्पर्म बी Liver Fluke के जेनाइटल पोर्स के थ्रू एंटर हो जाते हैं या बी Liver Fluke के स्पर्म्स ए Liver Fluke की जेनाइटल पोर्स में एंटर हो जाते हैं, तो this process is called cross fertilization. जब भी Liver Fluke में क्रॉस फर्टिलाइजेशन होगा तो उसमें एक Liver Fluke एनिमल अपने स्पर्म को अपने जीनोफोर से यानी कि कॉमन जेनाइटल पोर से रिलीज करेगा, जो दूसरे किसी Liver Fluke के कॉमन जेनाइटल पोर में एंटर कर जाएँगे। वो लॉरियर कैनाल में भी एंटर कर सकते हैं जो कि एक टेम्पोरली अपर्चर है। तो दो पर्टिकुलर ऐसे कह सकते हैं जगह है जहाँ से स्पर्म एंटर कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर Liver Fluke एनिमल में। एक तो जीनोफोर जो कि परमानेंट अपर्चर है और दूसरा लॉरियर कैनाल जो कि टेम्पररली अपर्चर है। तो अगर ए एनिमल के स्पर्म बी एनिमल में एंटर कर जाते हैं या बी एनिमल के स्पर्म ए एनिमल में एंटर कर जाते हैं वाया जीनोफोर और लॉरियर, लॉरियर कैनाल, तो आप इस प्रोसेस को बोलेंगे क्रॉस फर्टिलाइजेशन। अब आप देखते हैं दूसरा कंसेप्ट। दूसरा कंसेप्ट यह है कि आप कंसीडर्ड करिए कि ए Liver Fluke जो है उसके स्पर्म रिलीज होते हैं और वो स्पर्म्स उसी एनिमल के जीनोफोर में पेनेट्रेट हो जाते हैं। यानी एक एनिमल ने अपने स्पर्म को रिलीज किया और वो सेम उसी एनिमल के स्पर्म उसी सेम एनिमल्स के जीनोफोर में अगर एंटर हो जाते हैं, या बी Liver Fluke ने स्पर्म्स को रिलीज किया और वो स्पर्म्स बी एनिमल के ही जीनोफोर में एंटर हो जाते हैं, तो ऐसी प्रोसेस को आप क्या बोलेंगे, सेल्फ फर्टिलाइजेशन। इसमें आप क्या देख रहे हैं कि during the self fertilization sperm from the same fluke enter the genital pore to fertilize the eggs, यानी कि एक एनिमल के ही स्पर्म उसी सेम एनिमल्स के एग को अगर फर्टिलाइज कर देते हैं तो ये प्रोसेस क्या है आपकी, सेल्फ फर्टिलाइजेशन। तो मैं क्या कंक्लूजन ड्रॉ कर सकता हूँ यहाँ पर कि Liver Fluke में दोनों प्रकार के फर्टिलाइजेशन आपको देखने को मिलेंगे। ये क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी कर सकता है, ये सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी कर सकता है। जब ये क्रॉस फर्टिलाइजेशन करेगा तो एक Liver Fluke एनिमल अपने जीनोफोर या कॉमन जेनाइटल पोर से स्पर्म को रिलीज करेगा, जो किसी अनदर एनिमल्स के जीनोफोर या कॉमन जेनाइटल पोर में एंटर कर जाएँगे। पर जब वो सेल्फ फर्टिलाइजेशन करेगा तो प्रोसेस कुछ ऐसी होगी कि जीनोफोर या कॉमन जेनाइटल पोर से जो स्पर्म रिलीज होंगे वो उसी सेम एनिमल्स के जीनोफोर या कॉमन जेनाइटल पोर में एंटर कर जाएँगे। तो डैट इज द रीजन कि स्पर्म्स की एंट्री हमेशा जीनोफोर से ही होती है, स्पर्म्स रिलीज भी जीनोफोर से होते हैं, पर समटाइम लॉरियर कैनाल एक ऐसा, अ, टेम्परली अपर्चर है जिससे भी स्पर्म्स पेनिट्रेट हो सकते हैं, स्पर्म्स एनिमल्स की फीमेल सिस्टम में जा सकते हैं, लेकिन कभी भी लॉरियर कैनाल से स्पर्म रिलीज नहीं होते, स्पर्म केवल पेनिट्रेट होते। डैट इज द रीजन कि लॉरियर कैनाल को हमने एनालोगस ऑफ वेजाइना माना है, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। अब मैं बात करता हूं कि Liver Fluke या जो Fasciola है उसकी लाइफ साइकिल को हमें पढ़ना बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। NEET एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको Liver Fluke की पूरी कंप्लीट लाइफ साइकिल को पढ़ना ज़रूरी नहीं है। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है, वो ये है कि Liver Fluke भी जो है वो एक ऐसा पैरासाइट है जो कि दो अपने होस्ट रखता है, यानी Liver Fluke के भी दो होस्ट होते हैं। आपने देखा होगा ऐसी कई डिसीज हैं जिनमें जो पैरासाइट होता है उसके दो होस्ट होते हैं। जैसे मलेरिया में भी आप देखेंगे कि जो प्लाज्मोडियम पैरासाइट है उसके दो होस्ट होते हैं, ह्यूमन और female Anopheles. Similarly Liver Fluke जो है PLATYHELMINTHES एनिमल, वो एक पैरासाइट है और उसके भी दो होस्ट होते हैं। इसका जो प्राइमरी होस्ट है वो आपको याद रखना है ह्यूमन हो सकता है, डॉग हो सकता है, शीप हो सकती है, गोट हो सकता है, यानी कि इसके प्राइमरी होस्ट इनमें से कोई भी एनिमल हो सकते हैं, पर इसका secondary host one and only snail होता है जिसको लिमनिया कहा जा सकता है, ठीक है ना। तो Liver Fluke के दो होस्ट होते हैं, प्राइमरी होस्ट ह्यूमन है और सेकेंडरी होस्ट स्नेल या लिमनिया है। आपको याद रखना है कि ये जो सिस्टम है होस्ट का वो मलेरिया के प्लाज्मोडियम पैरासाइट से जस्ट अपोजिट है। प्लाज्मोडियम पैरासाइट में ह्यूमन जो है वो सेकेंडरी होस्ट है, जबकि Liver Fluke से कॉज होने वाली जो डिसीज है या Fasciola से कॉज होने वाली जो डिसीज है उसमें आप देखेंगे कि ह्यूमन जो है वो प्राइमरी होस्ट है। तो मलेरिया डिसीज में प्लाज्मोडियम पैरासाइट का प्राइमरी होस्ट फीमेल एनाफ्लीज है, सेकेंडरी होस्ट या इंटरमीडिएट होस्ट क्या है, ह्यूमन। इसके अपोजिट Liver Fluke में आप देखेंगे कि प्राइमरी होस्ट ह्यूमन है, जबकि सेकेंडरी होस्ट या इंटरमीडिएट होस्ट कौन है, स्नेल, जिसको आप लिमनिया भी कह सकते हैं। आप हमेशा याद रखिए कि इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ लार्वा, यानी कि Liver Fluke का जो लार्वा है वो किस फॉर्म में ह्यूमन को इन्फेक्ट करता है और Liver Fluke का लार्वा किस फॉर्म में स्नेल को या लिमनिया को इन्फेक्ट करता है। तो आपको याद रखना है कि ह्यूमन होस्ट में जो लार्वा एंटर होता है उसको हम मेटासर्केरिया कहते हैं। तो metacercaria is the larval stage of Liver Fluke, जिस स्टेज में वो ह्यूमन होस्ट को इन्फेक्ट कर सकता है। एंड मिरासीडियम ऐसी लार्वल स्टेज है Liver Fluke की जिसमें वो स्नेल या लिमनिया को इन्फेक्टेड कर सकता है। तो देखिए आपको लाइफ साइकिल पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको केवल इतना याद होना चाहिए जो मैंने आपको बताया है कि Liver Fluke से कॉज होने वाली जो डिसीज है उसमें ह्यूमन प्राइमरी होस्ट है, स्नेल या लिमनिया सेकेंडरी होस्ट है। इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ लार्वा में आपको याद रखना है कि ह्यूमन होस्ट को इन्फेक्ट करने वाला जो लार्वा है Fasciola को, उसको मेटासर्केरिया कहते हैं, और स्नेल को इन्फेक्ट करने वाला जो लार्वा है उसको हम मिरासीडियम कहते हैं, यानी कि metacercaria and miracidium both are the larval stage of liver fluke. तीसरा और आखिरी जो हमारा एग्जाम्पल है PLATYHELMINTHES phylum का, उसको हम Planaria या Dugesia कहते हैं। आपको एक यहाँ पर बहुत अच्छी वीडियो इमेज दिख रही है, उस वीडियो इमेज में आप देख सकते हैं कि Planaria में एक हायर रीजनरेशन कैपेसिटी होती है, यानी कि Planaria का सबसे अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि इसमें हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन पाया जाता है, जो इसको बाकी प्लेटीहेलमिंथ एनिमल से डिफरेंट बनाता है। तो कभी भी आपसे अगर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन इनमें से किस एनिमल में होती है, तो आप वहां पर वन एंड ओनली आंसर याद रखें, that is the Planaria. Planaria इसलिए भी अदर फाइलम, अ, अदर एनिमल से डिफरेंट है क्योंकि इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, जबकि मैंने देखा कि Taenia tapeworm में एंड Liver fluke में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। और साथ ही याद रखिए कि Liver fluke या Taenia tapeworm जो है वो दोनों ऐसे एनिमल्स हैं जो कि पैरासिटिक हैं, जबकि Dugesia या Planaria जो होता है वो फ्री लिविंग है और ये हमेशा फ्रेश वाटर में प्रेजेंट होता है। तो आपको यहाँ पर ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है, यानी कि Dugesia या Planaria के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये सेक्सुअल रिप्रोड्यूस करता है, ये फ्री लिविंग है, फ्रेश वाटर में होता है, ये पैरासिटिक नहीं है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि PLATYHELMINTHES phylum में आने वाले एनिमल्स मोस्टली एंडोपैरासाइट होते हैं, पर बाकी जो बच रहे हैं वो फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो एक्टोपैरासाइट्स हैं, लेकिन मोस्टली वो क्या होते हैं, एंडोपैरासाइट्स होते हैं। तो ऐसा कौन सा प्लेटीहेलमिंथस एनिमल है जो एंडोपैरासाइट, एक्टोपैरासाइट या पैरासिटिक नहीं है, तो आपका एग्जाम्पल हो सकता है वहां पर Planaria. ऐसा कौन सा प्लेटीहेलमिंथ एग्जाम्पल देना है आपको, एनिमल है जो कि, अ, फ्री लिविंग होता है और फ्रेश वाटर में प्रेजेंट होता है, तो आपका एग्जाम्पल होगा Planaria. High capacity of regeneration किसमें होता है, तो आपका एग्जाम्पल जो आंसर होगा वो होगा Planaria या Dugesia. आपको याद रखना Planaria एंड हाइड्रा दोनों ऐसे एनिमल्स हैं, हालांकि हाइड्रा जो है वो हम प्लेटीहेलमिंथ में नहीं स्टडी करेंगे। हाइड्रा को हम लोग कहां पर पढ़ते हैं, तो हाइड्रा जो है वो सीलेंट्रेट्स का एग्जाम्पल है। तो Planaria एंड हाइड्रा दोनों में ये कैपेसिटी होती है कि वो रीजनरेट कर सकते हैं, और वो रीजनरेट इस तरीके से करते हैं कि उनका जो भी पार्ट कट कर दिया जाता है वो होल ऑर्गेनिज्म को प्रोड्यूस कर सकता है, that is the true regeneration. तो Planaria एंड हाइड्रा दोनों में आपको ट्रू रीजनरेशन देखने को मिलेगा। तो यहां तक की जो बातें मैंने आपसे की और एक प्लेटीहेलमिंथ phylum के अंदर आने वाले थ्री डिफरेंट जो एग्जाम्पल हैं उन पर जो हाईली स्पेसिफिक कमेंट्स मैंने आपको बताए, अब मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूं, यानी कि आपके सामने कैसे क्वेश्चंस होंगे जो आ सकते हैं और आपको वो डाइवर्ट कर सकते हैं। तो बहुत ही डिफिकल्ट क्वेश्चन जो प्लेटीहेलमिंथ phylum से आते हैं केवल वो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन, आप इसको ध्यान से देखिए। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट। क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा जाता है कि triploblastic acoelomate organ level organisation रखने वाले और Pseudo_segmentation जिनमें होता हो, आपको ऐसे एनिमल को सिलेक्ट करना है। तो देखिए आपके सामने क्वेश्चन है जिसमें चार कैरेक्टरिस्टिक फीचर दे दिए गए हैं। एक तो वो ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल है, एसिलोमेट है, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है और वो Pseudo_segmentation रखता है। तो जैसे ही आपके सामने ये क्वेश्चन आएगा, आपके सामने ऐसे कई एग्जाम्पल हो सकते हैं जो एक ही फाइलम के एनिमल्स के होंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको नाम दे सकते हैं Liver fluke, आपके सामने दूसरा ऑप्शन जो हो सकता है वो हो सकता है Taenia, तीसरा ऑप्शन जो आपके सामने हो सकता है वो Planaria हो सकता है, और एक चौथा ऑप्शन हो सकता है वो आपके सामने साइकॉन रख दें, यानी कि किसी पोरीफेरा का एग्जाम्पल। आपसे पूछा जा रहा है कि triploblastic acoelomate organ level organisation रखने वाले और Pseudo_segmentation रखने वाले एनिमल को आपको सिलेक्ट करना है, तो आपको डरना नहीं है। सबसे पहले देखिए आप ट्रिप्लोब्लास्टिक और एसिलोमेट साथ में ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन, ये तीनों इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी आपको केवल और केवल किसमें देखने को मिलेंगी, PLATYHELMINTHES में। मैंने आपको पहले भी बताया कि PLATYHELMINTHES इकलौते ऐसे फाइलम है जिसमें आप देखेंगे कि एनिमल्स ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट होते हैं। फिर आपको हिंट दे दी गई है कि ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन भी है, तो आपका दिमाग कहां पर जाएगा कि जो भी एनिमल है वो प्लेटीहेलमिंथ को बिलोंग करता है। लेकिन आपके सामने जो ऑप्शंस रखे गए हैं उसमें तीन ऐसे ऑप्शन हैं जो प्लेटीहेलमिंथ को बिलोंग करते हैं। एक ऐसा ऑप्शन है जो पोरीफेरा को बिलोंग करता है, इसको आप क्रॉस कर दीजिए क्योंकि पोरीफेरा में टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन तो, ए, सॉरी, पोरीफेरा में ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि पोरीफेरा सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं। तो ये ऑप्शन यहां पर आप बिल्कुल सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे। लेकिन अब आपका कंफ्यूजन केवल किस पर टिका हुआ है, Pseudo_segmentation पर। तो अगर ऐसे क्वेश्चन आपके सामने आते हैं तो आपको उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। Pseudo_segmentation is the characteristic feature of Taenia, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है, और आप ऐसे क्वेश्चन में बिना कंफ्यूज हुए Taenia को सिलेक्ट कर देंगे क्योंकि आपको अब पता चल चुका है कि Pseudo_segmentation PLATYHELMINTHES में केवल किसमें देखने को मिलता है, Taenia में। ऐसे ही और भी कई क्वेश्चंस होते हैं जो एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक और क्वेश्चन दे रहा हूं, जैसे कि आपके सामने कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर होंगे जैसे triploblastic, acoelomate, organ level organisation, और चौथा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर दे देंगे एब्सेंस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम।
तो हम सभी जानते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम की एब्सेंस पोरीफेरन्स में होती है, लेकिन पोरीफेरन्स ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं होते। पोरीफेरन्स जो है एसिलोमेट होते हैं, लेकिन उनमें ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर लेवल होता है, ऑर्गन लेवल नहीं होता। तो आपको ऐसी कंडीशन में बड़ा कंफ्यूजन होगा कि ट्रिप्लोब्लास्टिक, एसिलोमेट और ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन रखने वाले एनिमल तो PLATYHELMINTHES हैं, पर आपको अभी तक ये लगता था कि उनमें के हमेशा इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, लेकिन one and only example PLATYHELMINTHES phylum का जिसमें इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम या डाइजेस्टिव सिस्टम ही प्रेजेंट नहीं होता, और वो कौन है? तो मैंने आपको आंसर बताया Taenia. तो ऐसे क्वेश्चन में कोई भी एग्जाम्पल आपको रख दिया जाए, आपको राइट आंसर जो सिलेक्ट करना है वो होगा Taenia. तो देखिए Taenia पर ऐसे दो क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन जो Pseudo_segmentation से आप लोग इजीली सिलेक्ट कर सकते हैं, और दूसरा question absence of digestive system से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब ऐसे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं जिसमें आपसे पूछ लिया जाएगा कि triploblastic, acoelomate, organ level organisation, साथ में cross and self fertilization occur. अब आपको एनिमल सेलेक्ट करना है, एग्जाम्पल दिए जाएँगे, ऑप्शंस दिए जाएँगे जिसमें वो एनिमल ट्रिप्लोब्लास्टिक हो, एसिलोमेट हो, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन रखता हो और उसमें क्रॉस और सेल्फ फर्टिलाइजेशन पाया जाता हो। तो आपके सामने फिर से दिमाग में आएगा कि भाई ट्रिप्लोब्लास्टिक, एसिलोमेट और ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन तो PLATYHELMINTHES रखते हैं। आपके सामने जो ऑप्शंस होंगे उसमें ज़्यादातर एग्जाम्पल जो होंगे वो आपके सामने किसके होंगे, PLATYHELMINTHES के होंगे। जैसे कि एक एग्जाम्पल मैंने रख दिया Liver fluke, तो भाई ये भी प्लेटीहेलमिंथ है। दूसरा एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर रख दिया फॉर एग्जाम्पल Taenia, तो भाई ये भी प्लेटीहेलमिंथ है। तीसरा एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रख दिया मान लीजिए Planaria, तो ये भी प्लेटीहेलमिंथ है। और चौथा एग्जाम्पल मान लीजिए मैंने रख दिया Fasciola। तो चलिए Fasciola को तो आप पहचान जाएँगे और एकदम इजीली बता देंगे कि सिलेंट्रेट्स में आता है। लेकिन अब बात ये हो रही है कि ट्रिप्लोब्लास्टिक, एसिलोमेट, ऑर्गन लेवल तक तो आपको कहानी पता है, तो आपको लगेगा तीनों ऑप्शन सही होने चाहिए, लेकिन cross and self and cross fertilization की जो प्रोसेस है वो केवल आपको किस प्लेटीहेलमिंथ एनिमल में देखने को मिलेगी, Liver fluke. तो ऐसी कंडीशन में फिर जो राइट आंसर आपको सिलेक्ट करना होगा वो होगा Liver fluke. तो I hope कि आप ये चीज़ समझ गए होंगे। ऐसे ही एक और क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है, मैं आपको बता देता हूं। ऐसे सभी क्वेश्चंस एग्जाम में आ चुके हैं और आने की पूरी प्रोबेबिलिटी है। आपसे पूछा जाएगा कि एनिमल ट्रिप्लोब्लास्टिक है, एनिमल एसिलोमेट है, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, यहां तक कि पूरी कहानी आपको इंडिकेट करेगी कि बात प्लेटीहेलमिंथ की हो रही है, लेकिन आखिरी में दे दिया जाएगा हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन होता है।
तो इस कंडीशन में आपको एग्जाम्पल सेलेक्ट करने के लिए ये पहले से पता होना चाहिए कि हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन किसमें होता है। तो PLATYHELMINTHES में Liver Fluke एक एग्जाम्पल दिया जाएगा, आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा। हम सभी जानते हैं Liver Fluke में हाई रीजनरेशन कैपेसिटी बिल्कुल नहीं होती है, है ना, ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं। दूसरा आपको ऑप्शन दिया जा सकता है tapeworm का, Taenia का, तो इनमें भी हाई रीजनरेशन कैपेसिटी नहीं होती है। तीसरा एग्जाम्पल आपको दिया जा सकता है Planaria का, और हम सभी जानते हैं कि Planaria में हाई रीजनरेशन कैपेसिटी होती है। फोर्थ एग्जाम्पल में आपको कोई भी रख सकते हैं, लाइक मींड्रीना रख दिया जो कि एक सिलेंट्रेट है। तो हमें एकदम स्पष्ट पता होना चाहिए कि यहाँ पर हाई कैपेसिटी ऑफ रीजनरेशन एक बड़ा एक्सक्लूसिव फीचर है जो कि PLATYHELMINTHES phylum के किसी एक पर्टिकुलर एनिमल को बाकी एनिमल से डिफरेंट बनाता है, और ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, Planaria का। तो आपका राइट आंसर जो होगा that is the Planaria. तो मुझे लगता है कि PLATYHELMINTHES के बारे में जो कुछ मैंने आपको इस लेक्चर में बताया that is very important, क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में PLATYHELMINTHES phylum को हमने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कंप्लीट किया था, लेकिन इस लेक्चर में मैंने आपको PLATYHELMINTHES phylum से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऐसे कॉमेंट्स बताएँ जो प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आ चुके हैं। आपको हर phylum को काफ़ी डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जिन phylum के बारे में मैं आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कमेंट्स बता रहा हूं वो आपको NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूर याद रखना है। Thank you very much.